झाड़ू को मां लक्ष्मी के साथ जोड़कर देखा जाता है और झाड़ू का प्रयोग आपके गुड लक को बढ़ाता है। अमूमन हर किसी के घर में झाड़ू होता है, लेकिन एक बात हमेशा याद रखिए कि झाड़ू कभी भी कांटेदार पौधे का मत लीजिएगा। झाड़ू से दरिद्रता आरोपी गंदगी को हम घर से नित्य दिन बाहर करते हैं और झाड़ू का छोटा सा उपाय आपके जीवन की परेशानी को भी दूर करता है। देखिए, माना जाता है जिन घरों के कोने कोने की सफाई होती है वहां का वातावरण पॉजिटिव रहता है व सकारात्मक रहता है और घर में कोई वास्तु दोष भी नहीं होता। तो झाड़ू से जुड़ी हुई बहुत सारी बातें होती हैं। आज हम आपको एक खास बात बताएंगे, इसलिए video को पूरा ध्यान से देखें। रात में झाड़ू के नीचे क्या रखें, क्योंकि झाड़ू लगाकर विशेष नियम होते हैं। अगर वो नियम का पालन नहीं भी कर पाए तो कोई दिक्कत नहीं है। बस रात में एक छोटा सा काम करना है, बहुत सिंपल है। बता दें कि जब हम घर की सफाई करते हैं तो मां लक्ष्मी की कृपा हम पर बरसती है और मां लक्ष्मी का प्रतीक ही झाड़ू को माना जाता है। ऐसा कहा जाता है अगर आप किसी एकादशी तिथि के दिन पास के किसी मंदिर में तीन झाड़ू का दान करें और जब कीजिएगा तो इसको गुप्त दान कहते हैं। सुबह सुबह अंधेरे में के समय ही यानी उजाला होने के पहले ही आपको जाकर वहां पर झाड़ू रखकर आ जाना है, या आप चाहें तो झाड़ू से सफाई करके फिर वही मंदिर में छोड़कर चले आए। और पुरानी झाड़ू जो आपके घर में है बहुत दिनों से आप यूज कर रहे हैं, ऐसा नहीं करना चाहिए, इससे वास्तु दोष पैदा होता है। जब भी झाड़ू टूट टूट कर गिरने लगे तो उसे तुरंत हटा दें। अब पुराने समय में लोग क्या करते थे, अक्सर ही मंदिरों में झाड़ू दान करते थे, मंदिर की सफाई करते थे। अभी भी लोग हैं। अब मंदिर में जो झाड़ू आप ब्रह्मा मुहूर्त में ही रखिएगा, इसका ध्यान रखना है और विशेष दिन में करना है, जैसे कोई त्योहार है, कोई शुभ योग बन रहा है या फिर एकादशी तिथि है, शुक्रवार का दिन है, इन दिनों में आप कर सकते हैं। शास्त्रों में झाड़ू का गुप्त दान का महीना है, लेकिन जो झाड़ू से आप घर की सफाई करते हैं वो किसी को दान मत कीजिएगा, वरना मां लक्ष्मी उल्टे पैर वापस चली जाएगी। इस बात का हमेशा ही ध्यान रखिएगा। जिस दिन अब हम आपसे एक छोटा सा प्रयोग बताएंगे, जब भी आप घर में झाड़ू पोछा लगवाएं तो एक बात याद रखिएगा कि जब झाड़ू लगवाते हैं ना तो झूठा वगैरह यह गिरा हुआ है उस पर झाड़ू लगा रहे हैं, यह गलती मत कीजिए। झूठे पर पहले पानी डाल दें, फिर आप झाड़ू लगाएं, या फिर किसी कपड़े की सहायता से पूछकर हटा लें, फिर झाड़ू लगाएं। झूठे को झाड़ू से नहीं बाहर ना चाहिए।
इससे भी वास्तु दोष पैदा होता है, घर में परेशानी बढ़ जाती है। और इस साथ ही घर में जो आप पोछा लगवाते हैं तो हमेशा ही पोछे वाले पानी में फिटकरी या फिर नमक डालकर ही लगवाइए तो घर का वातावरण अच्छा रहेगा और घर में पवित्रता बनी रहेगी। जैसे आप अपने के धन को संभाल कर रखते हैं, उसी तरह झाड़ू को भी रखना चाहिए, हमेशा ही छिपा कर रखें नहीं तो यह अब शगुन माना जाए। जहां भी आप खाना पीना खाते हैं वहां पर झाड़ू मत रखिए, नहीं तो इससे क्या होगा न घर का अनाज जल्दी जल्दी खत्म होगा और स्वास्थ्य संबंधी परेशानियां भी परेशान करेगी। तो झाड़ू को की सफाई का भी ध्यान रखिए। झाड़ू जब भी लगवाते हैं उसको धोकर साफ पहुंचकर अच्छे से सुखा कर रखें। इस बात का हमेशा याद रखिएगा। कई बार क्या होता है, आपने झाड़ू खरीद कर लाया तो लगाना यूं ही शुरू नहीं कर सकते, बल्कि झाड़ू जब आप खरीद कर लाएं तो उसके हैंडल जहां पर झाड़ू पकड़ते हैं आप न वहां पर सफेद धागा या मौली धागा बांध दें। उसके बाद झाड़ू को यूज करें तो महालक्ष्मी स्थिर रहती है, बरकत होती है। अब रात में सोने के पहले झाड़ू का एक छोटा सा प्रयोग किया जाता है। क्या करेंगे, रात में सोने के पहले अपने घर के दरवाजे के सामने अंदर की तरफ से याद रखिए झाड़ू रख दें, खड़ा करके नहीं रखना है, लिटाकर रखना है। और जब झाड़ू रखेंगे तो झाड़ू के नीचे दो चार दाना जीरा डाल दें। जीरा तो आपके घर में होगा जो मसाले में यूज होता है। कब रखेंगे, रात में सोने के पहले, ज्यादा आपको नहीं रखना है, दो चार दाने नियम करना है। और सुबह में जब लगाएंगे तो उसके साथ इस जोड़ी को भी बाहर कर दें। और यह प्रयोग आपको रात में ही करना है। तो झाड़ू जब रखिएगा रात में ही रखना है, दिन में नहीं रखना, दरवाजे के पास याद रखना है आपको। और एक बात याद रखिए, अगर कोई बच्चा अचानक से झाड़ू लगाता है ना तो यह समझे कि अनचाहे मेहमान आएंगे। आकस्मिक रूप से कोई मेहमान आपके घर में सकते हैं। कभी कभी क्या होता है, झाड़ू पर गलती से पैर रखा जाता है तो ऐसा करने से अपशकुन माना जाता है। तो झाड़ू को छूकर क्षमा मांग लें। कोई भी खास काम से आप घर से निकलते हैं तो आपके तुरंत घर से निकलते ही झाड़ू नहीं लगाना चाहिए। ऐसा करने से भी जो व्यक्ति विशेष कार्य से घर से निकला है उसको कार्य में सफलता नहीं मिलेगी। इसलिए तुरंत निकलने के बाद झाड़ू ना लगाएं, कम से कम आधा एक घंटे के बाद लगाई झाड़ू को कभी भी खड़ा मत रखिए, यह अब शगुन माना जाता है। और दो झाड़ू एक साथ मत अलग अलग रखें, नहीं तो घर में झगड़े होंगे बेवजह। कई बार होता है आप एक घर से दूसरे घर में शिफ्ट करते हैं, अपने नए घर में जाते हैं तो उस समय नई झाड़ू लेकर घर के अंदर जाइए, बाद में पुराना वाला भी ले जाएगा, क्योंकि पुराना झाड़ू आप पुराने घर में नहीं छोड़ सकते, उसको भी ले जाना है, लेकिन बाद में ले जाएगा। पर जब गृह प्रवेश करेंगे तो एक हाथ में तुलसी का पौधा, दूसरे हाथ में झाड़ू ले।
कर ही प्रवेश करें और एक लोटा में जल लेकर पूरा भरा हुआ याद रखिएगा तो ये होता है शुभ सुकून, बरकत बढ़ाती है, घर में सुख समृद्धि आता है। तो जीरा विशेष प्रयोग आपको जरूर करना चाहिए। कई लोग कहते हैं रात में झाड़ू अलजजीरा घर में बिखेर कर झाड़ू से उसको बाहर साइड कर दें, कचरा बाहर कर रहे हैं तो वैसा न करें क्योंकि रात में झाड़ू लगाना ही नहीं चाहिए। और जहां तक जीरे की बात है, आप झाड़ू के नीचे जीरे को रख दो, दो चार दाने सुबह बाहर कर फेंक देना तो इससे घर में बरकत होगी, नकारात्मक ऊर्जा नष्ट होगी और कभी किसी चीज की कमी नहीं होगी। बहुत सिंपल प्रयोग है। दोस्तों अगर आपके घर में कोई अक्सर बीमार रहता है तो बीमारी को दूर भगाने के लिए भी झाड़ू के टोटके मददगार साबित होते हैं। अगर किसी बीमार व्यक्ति की बीमारी लंबे समय से ठीक नहीं हो रही हो तो गुरुवार के दिन सुबह घर पर झाड़ू लगाने के बाद गंगाजल का छिड़काव करें, इससे रोगी के स्वास्थ्य में लाभ होने लगता है। कभी भी पुरानी झाड़ू को एकादशी, गुरुवार या शुक्रवार के दिन नहीं फेंकना चाहिए क्योंकि यह दिन मां लक्ष्मी की पूजा से संबंधित होते हैं। इन दिनों में झाड़ू फेंकने से मां लक्ष्मी रुष्ट हो सकती हैं और घर पर दरिद्रता का वास हो सकता है। दोस्तों अगर video पसंद आई हो तो कृपया video को लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूले। video में अंत तक बने रहने के लिए आपका दिल से धन्यवाद दोस्तों।